प्रस्वह काने हैं , में बहुत अच्छी हैं और इतनी तेज बारिस को आपको पता सकते हैं तो आप लूग देख सकते हैं , रसोई में रोटी शेक रह थे , यहां पर पानी आ गया है रेळा है तो हम 20 में मतलब रसोई में ही बैठे हैं और जो है ना कमरा में है ना दर्वाजा पर है ना वसारे में है ना मतलब खिड़की के पास है तो आलू काट रहे हैं और चावल रोटी बन गया है तो सब्सुलाइट चली गई है और आप लोग देश सकते हैं तो एक तब भर गया है एक बल्ती भी भर गया है और यह भर गया है और यह है मसाला जब हम पीत लिए थे लाइक है लाइक है लाइक है जब बारिश नहीं हो रही थे तब हम मसाला पीत लिए थे नहीं तो मसाला भी पीतना मुस्किल हो जाता और बहुत बारिश हो रही है तो तो भीजने कमन भी कर रहा है लेकिन जो है भीज जाते हैं लेकिन बाल जो है भीज जाता तो बहुत बहुत ऐसे खड़ा-खड़ा बहुत निकलता है बार इतना दिन के बाद हमारे गाउ में और तो आप लोग बेश सके हैं रसुमी यहां तक पानी आ गया है तो जो बार इस बंद हो जाएगा तो हम पानी निकालेंगे इसको सब मतलब जितना जितना कमरा फुला है सब में ऐसे ऐसे पानी भर जाएगा भले भाज्याग लेकिन बार इस भगवान हो जाए ठंदर मौसल तो आप लोग देख सकते हैं अम्रूद में इतना फ़ल आया है कि मतलब इतनी तीज हवा चल रही है कि क्या बताएं जन्मी जन्मार बारी और अम्रूद ऐसे गिर रहा है नीचे जो पका-पका है अपने आप ही गिर रहा है तो आप लोग देख सकते हैं और जितना पूरा जो उज़ा था ना पूरा मती बहे के तो पानी में पूरा मती बहे जा रहा है तो प्राइंस कैसे लगा हमारा वीडियो और आप लोग और मेरा पूर्ष जड़हल का नम जम बारिस बहुत अच्छी लग रही है तो प्राइंस कैसे लगा हमारा वीडियो और आप लोग जरूर देखिएगा पिर मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में तब तक कि लिए बाई बाई हुआ है